हलो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल मेग जोन पर और हमने अपना केमिकल बॉंडिंग लेस्न शुरू किया था लास्ट अन पर और हम लोग वही चीज पढ़ रहे थे तो लिविस थेवरी में हम लोग ने देखा कि किस तरीके से हम लोग इलेक्ट्रॉन डॉट ड से बीच में स्ट्रॉंग फोर्स अफ्राइक्शन बन जाएगा तो यह होता है हमारा अयनिक और इलेक्ट्रोवैलिक बॉल्ट बॉल्ट तो यहां पर हम लोग ने मैगनीशन क्लोराइड और सोडियूम क्लोराइड का स्ट्रॉक्ट्र पढ़ दिखा जो कि हमारे आयनिक कंप 2 ठीक है और oxygen का मेरा atomic number होता है 16 ठीक है sorry oxygen का होता है 8 तो जाएगा 2,6 2,6 हो जाएगा अब आप देखें इसके valence में कितने electrons है 2 और इसके valence में है 8 तो ये 2 electrons इसे अगर क्या कर देगा अगर इसे दो अपने electrons दोनेट कर दे तो इसकी configuration हो जाएगी 2,8 और इसकी क्या जाएगी 2,8,8 इसका भी octate complete हो गया और इसका भी octate complete हो गया ठीक है तो यहाँ पर हम लोग structure बना लेते हैं calcium में हमारे कितने electrons है 2 oxygen में हमारे 1,2,3,4,5,6 तो calcium ने क्या किया calcium ने हमारे 2 electrons इसको क्या कर दिये donate कर दिये यहाँ पर 1 electron आगया और दूसरा electron ऐसे आगया तो अगर इसमें 2 electron donate कर दिये तो इसकी valency क्या हो जाएगी CA 2 plus और इसमें 2 electrons accept कर लिए तो O2 minus तो यहाँ plus और minus की पीश में कैसा हो जाएगा strong force of attraction डेवलप हो जाएगा या उसे कह दिया हम electrostatic force of attraction electrostatic force of attraction डेवलप हो जाएगा जिसके कारण हमारा इंदोर्ण की पीश में क्या बन जाएगा एक ionic bond और product बन जाएगा CAO product बन जाएगा हमारा calcium oxide ठीक है तो यह है हमारा calcium oxide का structure तो calcium oxide की structure के बाद अब हम लोग देखते हैं यहापर covalent bond के बाद ठीक है अब हम लोग यहापर देखेंगे covalent bonding यह covalent bond पढ़ेंगे हम लोग यहापर ठीक है तो covalent bond की जब भी हम लोग बाद करते हैं covalent bond की जब भी हम लोग बाद करते हैं तो वो mainly form होता है by the sharing of electrons दो elements के बीच में अगर mutual sharing हो रही है electrons की उसकी वजह से जो हमारा bond बन रहा है उसको कहते हैं हम लोग कोवेलेंट bond this is formed by the formed by the sharing of electrons, formed by the sharing of electrons, तो sharing of electrons की वज़े से अगर हमारा जो bond बन रहा है उसको हम लोग बोल लेते हैं covalent bond, अब covalent bond जो हमारा तीन पार्ट्स में classified है दिपेंडिंग ऄपन क्या तोच küç एंपन कितीर यह इटलिव्टर Absolute सिंगल को वेलेंट बउन क्यां देखें इसलिए दूट को वलेंट वाय सिंगल को वैलेंट बॉन था है और अगर बनारी टॉपनील इंटेरिक वेलेंट 끝ích नारी स्क्रीं ठीक है, double covalent bond और अगर तीन electron की sharing होती है तीन electron की sharing अगर होती है तो उसको हम लोग बोलते हैं क्या triple covalent bond triple covalent bond ठीक है, तो अगर एक electron की sharing होगी तो single covalent bond, दो की होगी तो double covalent bond और तीन की होगी तो triple covalent bond ठीक है अब जैसे example हम लोग देखें या पर chlorine आटम के बीच में chlorine जैसे single covalent bond भी बात करें तो जैसे माने जी मेरा chlorine है chlorine में मेरे कितने electrons है रालेंस में 7 तो दूसरे chlorine में भी कितने है 7 ठीक है तो क्या हुआ इन दोनों ने ये electron mutually क्या कर लिया ब्रणन खिर्ड भी रहेगा और इसके साथ भी रहेगा और ये वाले electron इसके साथ भी रहेगा है इस वले chlorine के साथ भी अठाग्ज नहने वाला है यह तो यहां पर इसमिलोग बोलेंगे single covalent bond और जैसे असे होगो क्या होग से मीथेम का अब आप मताहें BC कापर में क्या होता है about hydrogen में better होता है fix 2 एघंए लेक्टरॉन की जो है कि रीजया बूंचे है अधियर उद्रॉडर या दॉन चलिए इसका एक और pas disease doing अमोनिया, अमोनिया क्या होता है? NH3, अमोनिया की वैलस में होते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच एलेक्ट्रोंस होते हैं, तो एक हाइड्रोजन यह हो गया, एक हाइड्रोजन यह हो गया, एक यह शेरिंग हो गई, एक यह शेरिंग हो गई, और एक यह शेरिंग हो of single covalent bond अब अगर हम देखें double covalent bond के examples तो double covalent bond के examples अगर हम देखें तो कौन-कौन से हो जाएंगे जैसे मेरा हो गया ethene ethene हो गया ethene ethene C2 H2 C2 H4 C2 H4 तो carbon double bond carbon यह कैसे बना देखें carbon में आपको पता है 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 ठीक है तो 2 electrons इसके क्या करेंगे यह आपस में share कर लेंगे एक hydrogen के साथ एक hydrogen यहाँ एक hydrogen यहाँ और एक hydrogen यहाँ ठीक है तो total 4 hydrogen हो गई और आपस में यहाँ पर क्या हुआ क्योंकि यहाँ पर आपके दो पेर electron pair जो है share हुआ है एक pair हो गया यह वाला और एक pair हो गया यह वाला तो इसके कारण यहाँ पर क्या बन जाएगा? एक double bond बन जाएगा CH2 double bond CH2 ठीक है? यह हो गया मेरा ethene ठीक है? double bond CH2 double bond अब जैसे triple covalent bond की बात करें तो triple covalent bond में आता है मेरा ethine ठीक है? triple covalent bond में आता है मेरा ethine C2H2 ethine हो गया C2H2 जैसे carbon है एक, दो, तीन दूसरे carbon में भी कितने हो गया? टोटल 4 देखे वालेंस इलेक्ट्रॉन है यह वाला share हो जाएगा एक hydrogen से ठीक है? एक hydrogen से और यह वाला भी share क्या हो गया? एक hydrogen से बाकी के जो तीन हमारे बचे एक ये bond बन गया, एक ये बन गया, एक ये बन गया तो यहाँ पर तीन pair of electrons की क्या होगे? शेरिंग हो गई तो तीन electron pairs की sharing जहाँ पर होगी यहाँ पर हमारा बन जाएगा triple bond यहाँ पर हमारा बन जाएगा triple bond बन जाएगा तो जहां 2 की sharing होई वहाँ double bond, 3 की sharing होई वहाँ पर triple bond, ठीक है, तो यहां पर एक note point है कि हमारे चुछ covalent compounds है, वो polar हो भी सकते हैं, धुरूबी हो भी सकते हैं, फिर धुरूबी नहीं भी हो सकते हैं, they can be polar और they cannot be polar, हो सकता है वो polar हो, हो सकता है वो polar ना भी हो, ठीक है, यहां पर हमारे ये note points है, polar का मदला में टूटने के बाद हो सकता है, एक positive pole बन जाए, एक negative pole बन जाए, mainly यह होता है, poles का मदला, ठीक है, तो यहां पर कुछ अगर properties discuss करेंगी, तो सबसे बढ़े discuss करते हैं, polar covalent compounds के बारे में, polar covalent compounds, तो polar covalent compounds में हमारी ये property होती है, कि जो shared electrons होते है, shared pair of electrons जो होंगे, दोनों atoms से unequal distance पर होंगे, तो सबसे फेरा point है क्या है, shared pair of electrons, shared pair of electrons are at unequal distance, are at unequal distance from both atoms, ठीक है, दोनों ही atom से वो अलग-अलग दूरी पर होंगे, तभी तो क्या होगा, एक तरफ positive charge जाद आ जाएगा, एक तरफ negative charge आ जाएगा, तो वाँ पर polarization हो जाएगा, ठीक है, यहां पर, यहां पर दूसरा point क्या है, partial, partial positive and partial negative charge का development हो जाएगा, यहां पर polarization हो रहा है, तो कुछ जगे पर मेरा partial positive charge चला जाएगा, कुछ जगे उपर मेरा partial negative charge चला जाएगा, तीसरा point क्या है, ionize in water, they ionize in water, यह water में ionize कर जाएगे, तो कि आपको पता है, water क्या है, water मेरा universal solvent है, water मेरा पहली बात तो एक universal solvent होता है, और universal solvent होने के अलावा, इसका dipole moment बहुत जादा होता है, dipole moment is very high, is very high, तो dipole moment इसका काफी जादा है, तो किसी भी substance को क्या कर सकता है, बहुत आसानी से, ionize कर देता है, पानी में वो घुल जाते है, अब कुछ example देखे, polar covalent compound के तो hydrogen chloride, HCl, तो आपको पता है, hydrogen में हमारे एक electron होता है, और chlorine में कित्ते होता है हमारे 7, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो इसने क्या किया, इसके साथ ये एक electron की sharing कर ली, अब जब इस electron की इसने sharing कर ली, तो hydrogen के balance में कितने electron आ गए, एक तो ये था ही और इसका ये भी ले ले लिया, तो कित्ते आ गए, दो आ गए, और chlorine के balance में कित्ते आ गए, 7 तो पहले थे, एक और ले लिया, तो 8 आ गए, तो 2 नहीं क्या हो गए आपके, 2 नहीं आपके हो गए, stable हो गए, ठीक है, अब जब ये bond तूटेगा, पानी में डालेंगे, तो ये हमारा bond तूटेगा, यहां partial positive charge आ जाएगा, यहां पर partial negative charge हो जाता है, ठीक है, तो ये हो गया हमारा hydrogen chloride, और example देखें, ammonia, ammonia भी क्या है हमारा NH3, polar covalent compound, देखें, ammonia में, 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है, यहां एक hydrogen आ गया, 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 बाकी ये क्या हो गए, lone pair, इसको हम लोग बोल दे है, lone pair, जो electron के pair, bonding में नहीं आए, उनको हम लोग बोल देते है, lone pair, तो यहां पर partial negative charge आ गया, और यहां तीनों hydrogen पर partial positive charge आ जाएगा, यह भी होता है, हमारा कैसा polar covalent compound, ठीक है, यह होता है, हमारा polar covalent compound, तो मतलब covalent तो है, इसमें poles भी बढ़ रहे है, partial positive pole और partial negative pole, अब हम polar non-covalent, मनदब non-polar covalent compounds के बारे में, अब हम लोग देखें यहां पर, non-polar covalent compounds, तो non-polar covalent compounds में क्या होगा, जो shared electrons होंगे, वो दोनों atom से बराबर दूरी पर आ जाएगे, equal distance पे हमारे क्या हो जाएगे, shared pair of electrons हो जाएगे, ठीक है, और दूसरी चीज़ कहें, यह पानी म हमारे ionize नहीं होने वाले, they will not ionize in water, ठीक है, और equal, जैसे example देखें आपर, अगर इसका हम example देखें, example हो जाता है हमारा methane, example is methane, example is methane CH4, example is methane CH4, जैसे carbon में आपको पता है, चार लेक्ट्रों होते हैं, वालेंस शेल में, यह हो गए, hydrogen में एक-एक हो गया, ठीक है, एक sharing यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, तो सारे जितने भी electrons की sharing हो रही है, सब equal distance पर है hydrogen और carbon दो रो से, ठीक है, तो यहाँ पर आपका यह कैसा compound हो गया, यह आपका है non-polar covalent, यह आपका है non-polar covalent, और यहाँ पर एक note point है, note point क्या है मेरा note point है, ही H2 हो गया, Cl2 हो गया, और O2 हो गया, H2, Cl2, O2 यह क्या है, perfectly non-polar compounds है, मदब H2 हो गया, Cl2, O2 हो गया, are perfectly non-polar covalent compounds, non-polar covalent compounds, ठीक है, हमारे non-polar covalent compounds हो गया, ठीक है, अब हम लोग देखते हैं, क्या-क्या conditions necessary होती है, covalent bond के formation के लिए, अब हम लोग देखिए के conditions necessary, conditions necessary for covalent bond formation, covalent bond ठीक है, covalent bond के formation के लिए, क्या-क्या necessary हमारी conditions होती है, अब हम लोग यह देखने वाले हैं, अब देखिए, हम लोग conditions देखते हैं, जो important होती है, हमारी covalent bond formation के लिए, सबसे पहली condition क्या है, वो atom जिसको covalent bond बनाना है, उसके valence में 4 और या उससे ज़्यादा electrons होने चाहिए, 4 और more valence electrons, ठीक है, जिसको हमारा covalent bond बनाना है, generally non-metals जो होते हैं हमारे, वही covalent bond बनाते हैं, ठीक है, और दूसरा क्या है, atoms should have high electron affinity, दूसरी बार, high electron affinity होनी चाहिए, high electron affinity, high electronegativity भी होनी चाहिए, high ionization potential, high ionization potential होना चाहिए, ठीक है, या फिर हम कहें इस पर negligible या zero electronegativity difference, इलेक्ट्रो नेगटिविटी का जो डिफ्रेंस होना चाहिए वो कितना होना चाहिए लगबद जीरो होना चाहिए ठीक है दोनों में इलेक्ट्रो नेगटिविटी का डिफ्रेंस क्या होना चाहिए जीरो होना चाहिए क्योंकि अगर डिफ्रेंस बहुत जाता हो गया तो यह ह हमारे ionic bond बना लेंगे ना कि electrovalent bond ठीक है तो यह हो क्या हमारा अब यहां पर एक note point क्या है note point है note point देखिए यहां पर जो हमारी hydrogen है hydrogen hydrogen generally forms covalent bond ठीक है यह हमारा hydrogen generally forms generally forms covalent bonds covalent bonds with non metals ठीक है नॉन मेटलस के साथ hydrogen हमारी generally कैसा bond बनाती है covalent bond बनाती है हमारी hydrogen की गए तो ये तो हो गया हमारे ionic और covalent bonds की बाले में अब हम लोग दोनों को differences को discuss करेंगे, दोनों को differences क्या क्या होती है ये मैं प्रेक टेबल में ही आपर आपको summarize कर दे रहा हूँ अब देखिए हम लोगे आपर differences discuss करने वाले ionic compounds और covalent compounds में तो ऐसे compound जो ionic bond की वज़े से बनते हैं वो होते हैं हमारे ionic compounds और जो covalent bonds की वज़े से बनेंगे वो होंगे हमारे covalent compounds तो सबसे पहला जो हमारे difference है जो ionic compounds हैं हमारे वो normally crystalline solids होते हैं यह हमारे crystalline solids होते हैं ठीक है they are crystalline solids क्योंकि और यह किस से बने होते हैं made up of ions made up of ions यह हमारे ions से बने होंगे और इनकी बात करें covalent compounds की तो covalent compounds generally हमारे gases भी हो सकते हैं liquids भी हो सकते हैं अब यहार देखें can be gases solids or liquids और यह किस से बने होंगे यह हमारे बने होते हैं made up of molecules made up of molecules यह हमारे molecules से बने होंगे ठीक है next difference देखिए इन में melting point और boiling point दोनों ही high in का होता है تو melting point and boiling point दोनों में क्या है high होता है दोनों ही इनका लेकिन उनकी बात करें तो low melting and boiling point होता है या पर मेरा low melting point and boiling point हो जाता है तीसरा point देके difference का तीसरा point क्या है good conductor of electricity when dissolved in water यह हमारे good electricity conductors है electricity conductors है कब होंगे यह जब हम इने water में dissolve कर देंगे और in molten state जब या फिर यह अपने molten state में आ जाए में बात क्या है आपर ions free होने चाहिए अगर ions free हो गए तो electricity को conduct कर देंगे इस short में लिख लेते है ions should be free ions should be free होने चाहिए ठीक है और यह क्या हो जाएंगे poor conductors of electricity कहीं भी they are poor conductors of electricity in all phases in all phases सभी phase में चाहिए वो solution phase में हो चाहिए वो molten phase में हो यह सभी क्या होंगे poor conductors होंगे electricity वाले ठीक है तो यहां पर चौथा डिफ्रेंस जो है यह पानी में नॉन पोलर सॉल्वेंट नॉन पोलर सॉल्वेंट जैसे हो गया मेरा methane या benzene solution हो गया इस टाइक तो नॉन पोलर सॉल्यूशन होंगे उसमें यह डिजॉल्व नहीं होंगे सिर्फ इसमें होंगे पानी में होंगे और यहां अगर हम बात करें तो they are soluble in non-polar liquids but not in water तो यहां पर क्या हो जाएगा soluble in non-polar liquids but not in water यह पानी में नहीं होंगे यह बाकी सारे non-polar liquids में यह soluble हो जाएगे तो यह तो है हमारे important differences between ionic and covalent compounds या आपने ionic and covalent bonds की वज़े से फॉर्फिन वाले compounds के भी difference को दोल सकते हैं अब हम लोग शुरू करेंगे coordinate और dative bond अब हम लोग देखिए देखेंगे coordinate coordinate और dative bond इसको dative bond भी बोला जाता है तो हम कह सकते हैं कि यह special type का coordinate bond ही है it is a special type special type of covalent bond यह special type का covalent bond ही है लेकिन यहाँ पर क्या होगा जो भी electrons की sharing होगी वो completely एक atom की वज़े से ही होगी completely एक atom ही अपने सारे electrons को share करेगा लेकिन difference क्या है here the sharing of electrons यहाँ पर कहता है mutual sharing थी मतब दोनों ही आपस में share करेंगे लेकिन here the sharing of electrons is completely by one of the combining atoms एक में ही मतब one of the combining atoms ही अपने पूरे पूरे electrons क्या करेगा share करेगा ठीक है तो एक जो element होगे एक atom अपने पूरे electrons share कर देगा और दूसरे वाला उसके सारे शेरिंग कर लेगा लेकिन दूसरा वाला पहले वाले के सारे शेरिंग नहीं करेगा ठीक है तो यहाँ पर कुछ terms है like donor ठीक है donor donor का मतब होता है वो species जो आपके electron को contribute कर रहा है electron contributing electron contributing species उसको क्या बोल देते हैं donor ठीक है फिर एक होता है मेरा acceptor एक होता है मेरा acceptor और यह क्या होता है electron normally इसको क्या करता है electron accepting species ठीक है यह electron को accept करने वाला species होता है तो यह हो गए मेरे donor और acceptor के बारे में अब हम लोग देखते क्या conditions necessary होती है conditions necessary for coordinate bond formation conditions necessary for coordinate bond formation coordinate bond formation के लिए हमारी क्या conditions necessary होती है अब हम यह चीज़ देखेंगे तो सबसे पहली condition क्या है मेरी सबसे पहली lone pair of electrons होना चाहिए lone pair of electrons should be there should be there lone pair of electrons होना चाहिए जैसे मैं आपको बताया था ammonia आगया हम देखे ammonia में nitrogen hydrogen ने 3 hydrogen के साथ combine तो कर लिया लेकिन इसके 2 ऐसे electrons रह गए जो की combining state में नहीं आए 2 ऐसे electrons थे जिन्होंने combine नहीं किया इन्हीं कौब लोग बोल देते है lone pair of electrons यह किसी भी reaction में काम नहीं आ रहे किसी भी combining action में इनका कोई काम नहीं हुआ ठीक है दूसरा duplet और octate पत्तर जो combining atom है उसका duplet या octate अचीव नहीं होना चाहिए duplet oblique octate should not be achieved should not be achieved by the combining atom तो combining atom है उसका duplet या octate अचीव नहीं होना चाहिए complete नहीं होना चाहिए ठीक है तो examples of coordinate bond सबसे पहले देखते हैं ammonium iron में ठीक है examples of coordinate bond देखेंगे हम यहाँ पर सबसे पहला है ammonium iron में NH4 plus तो यहाँ पर अगर हम देखें तो nitrogen के balance में कितने electrons होते हैं 5 तो 1,2,3,4,5 तो 3 तो hydrogen के साथ पहले ही यहाँ पर share हो चुके हैं ठीक है 3 hydrogen के पास पहले से ही आप पर share हो चुके हैं कितने electrons बाकी बच गए 2 electron बच गए इसी को हम क्या कहते हैं lone pair अब बोगा क्या आपका जो यह 2 electrons हमारे क्यों थाली बच गए ठीक है तो हमारे पास एक होता है hydronium iron H plus iron H plus iron में कोई भी electron नहीं होता no electrons in outer orbit no electrons in outer orbit ठीक है तो यह क्या करेगा इसको कितने electrons चाहिए अपना duplet complete करने के लिए दो तो यह होगा मेरा donor atom ठीक है यह क्या हो जाएगा मैं red से लिख दे रहा हूँ यह हो जाएगा मेरा donor atom मतंदम nitrogen क्या करेगा donate कर देगा यह बन जाएगा मेरा donor atom और यह दोनों के दोनों किसको donate कर देगा H plus को तो देखें arrow बनाई जाती है अगर मैं बना रहा हूं A से लेकर acid B तक arrow तो मतलब A मेरा donor atom हो गया B मेरा acceptor atom हो गया ठीक है यहाँ पर यह point important है यह मेरा donor atom हो गया यह मेरा acceptor atom हो गया this becomes the acceptor atom ठीक है यहाँ पर मेरा donor atom है nitrogen और acceptor atom है H plus तो इन दोनों के बीच में क्या बन जाएगा coordinate board और फाइनली structure कैसा मिलेगा हमें structure मिलेगा N एक hydrogen ऐसा एक hydrogen ऐसा एक hydrogen ऐसा और एक बना देंगे ऐसा और पूरे पर क्या चार्ड जा गया NH4 plus ठीक है तो यह हो गया मेरा structure of ammonium hydroxide sorry ammonium ion यह हो गया structure of ammonium ion ठीक है तो यह हाँ पर हम देख रहे हैं कि coordinate bond आपका form हो रहा है between nitrogen और hydrogen के बीच में nitrogen आपका donor atom हो गया hydrogen आपका acceptor atom हो गया nitrogen में अपने loan pairs कि को donate कर दिया hydrogen को और hydrogen में वो क्या कर लिए accept कर लिए तो जो completely जो donation है वो nitrogen भी तरफ से hydrogen अपने कोई भी electrons की sharing नहीं कर रहा लेकिं nitrogen ने completely क्या कर दिया अपने electrons इसके साथ hydronium ion के साथ H plus के साथ ठीक है तो यह हो गया हमारा क्या चीज यहां पर यह एक तरीके का हमारा है coordinate bond जहां पर हमें देखते हो मिला कि compounds में coordinate bond कैसे फॉर्म हो रहा है अब हम लोग कुछ यहां पर examples और देखते हैं तो देखें यहां से तो इतने part पर हमारा chemical bonding तो finish हो गया लेकिन हमारे को कुछ और की चीज यहां पर पढ़नी है कुछ shapes हैं molecules की कुछ shapes हैं जो हमारे CMA cerebus में है CBT1 मतलब engineers वालों के लिए उठके लिए नहीं दिया लिया लेकिन क्योंकि पूछा जा सकता है तो हम लोग उसको भी यहां पर discuss कर लेते हैं तो अब हम लोग कुछ देखेंगे shapes of some molecules ठीक है shapes of some molecules की shapes देखेंगे सबसे पहले देखते हैं carbon dioxide की तो carbon dioxide कैसा होता है यह होता है कि carbon dioxide का structure ठीक है तो एक दो तीन चार और इतना हो गया एक दो तीन चार हो गया चार इसके साद शेर हो गया ठीक है तो इसकी shape कैसी हो जाएगी यह हमारा linear molecule है यह हो गया हमारा linear molecule this is the linear molecule अब देखते हैं हमारा ठीक है अब हम लोग नेक्स देखेंगे आपर methane molecule की बार में ठीक है यह तो हमारा पहला हो गया दूसरा हो गया methane CH4 तो अगर हम देखें ठीक है जो हमारे CH4 का structure है वो हमारा tetrahedral structure है कैसा है tetrahedral structure है और हर के बीच में आगे लग रहें हाँ देखें hydrogen के बीच में यह जो angle है हमारा यह अच्छी 3D में हम बनाएंगे 3D में मैं आपको बना दे रहा हूँ यह हमारा carbon हो गया यह हो गया मेरा hydrogen ऐसे जुड़ा हुआ है फिर एक hydrogen मेरा ऐसे जुड़ा हुआ है फिर एक hydrogen यह बाहर निकल रहा है ठीक है और एक है मेरा यह hydrogen तो इसका यह जो structure है हमारा यह हमारा tetrahedral structure है और हर angle कितना होगा 109.5 degrees हो जाएगा ठीक है हर angle हमारा होगा 109 यह भी 109 यह भी 109 यह भी 109 यह भी 109 तो इसी के साथ हमारा यह वाला module ही पर finish होता है एक module इसमें हम लोग और cover करेंगे जहां और topics जो chemical bonding में है वो हम लोग यहां पर खतम कर लेंगे तो आप प्लीज मेरे channel को subscribe कर लीजे मुझे अर अचाडमी पर भी follow कर लीजे और जितना maximum हो सकता है अपने friends के साथ इसे share दीजे Thank you so much